Welcome back to my template, आप सभी का सवागत है मेरा template पे, दोस्तों आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि नोटिफिकेशन कैसे सेंड करते हैं किसी भी application में, ठीक है, पहले मैं आपको बता देता हूं कि दोस्तों ये वीडियो मैंने पहले भी बनाया हुआ है, लेकिन कुछ problems थी, आप लोगो यूट्यूब पर जब वीडियो देखते हैं, तो हर यूट्यूबर, अल्मस्ट 85% तक यूट्यूबर्स ये बोलते हैं कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे, बाजू में जो वो घंटा है उसको दबा दीजे, घंटी दबा देना, बैल आइकन दबा देना, सब आपको ये बोलते हैं, क्यों बोलते हैं वो आपको ऐसा, क्यूंकि जब वो कोई दूसरा नया वीडियो डालें, तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए, आपके फोन में नोटिफिकेशन आजाए, किया रहे हाँ, इस बंदे का वीडियो आगया, आप मुझे देखना है, इसी तरह application में भी होता है, application में क्या होता है, कि आपको bell icon दबाने के जरुरत नहीं पड़ती, ठीक है, application के अदर integration किया होता है, already notification का, हर application में, almost 80% applications में, जो normally template way से बनाया जाते है, उसमें दो जो websites हैं, इनका notification system यूज खिया जाता है, इनके API को यूज किया जाता है, first, जो Google का है Firebase ठीक है यह सब में किया जाता है ठीक है second one signal वो भी one signal भी possible तभी है जब Firebase का अपने अप्लिकेशन में किया है तो आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि Firebase से notification कैसे भेजते हैं अपने किसी भी application में आपने कैसे भी notification अपने बिठा लिया है लेकिन notification भेजते कैसे हैं और यह बहुत जादा जरूरी होता है दोस्तों आप सभी को बता दो notification नहीं भेजोगे तो लोगों कैसे पता चलेगा कि आपने अप्लिकेशन में कुछ नया content डाइट कि अब समझो एक एक जांपल के तौर पर बता रहा हूं कुछ clients दे मुझसे tournament के application बनवाए हैं अब वह जब room ID password नया create करेंगे या match कब होने वाला इन सब चीजों को notification वह कैसे भेजेंगे ठीक है तो इस तरीके से भेज़ता आपको मैं बताता हूं कैसे भेजते है notification notification भेजने के लिए सबसे पहले आपको firebase console google पर search करना है ठीक है अगर आपका account है तो sign in कर लीजेगा account नहीं है तो sign up कर लीजेगा क्या basic detail रहती है अपना नाम डालना है add project करना है बस अब कुछ नहीं रहता ठीक है और जिन्हों ने मुझसे अप्लिकेशन बनवाए होगा उनका तो मैं पहले से पर click कर देना है click करने पाद उनके सामने ऐसा option open हो जाएगा ठीक है ऐसा option open हो जाएगा तो इसमें तो इतने सारे function नहीं कि आपको सारो जो इतने सारे functions देख रहे है सबका use नहीं करना है simple आपको grow वाले बटन पर click करना है ठीक है बता रहा हूं कैसे यह जो grow बटन इस पर click करना है और click करने के बाद आपको यह दिखे cloud messaging लिखा है cloud messaging पर click करने के बाद send your first message हलाग कि पहले आपने message भेजा होगा तो भहाँ पर दिखा देता है अब बता देगा है कैसे क्या दिखाता है send your first message पर click किया उसके बाद में आप अपना job भेजना चाहते है नोटिफिकेशन में यहाँ पर डाल दीजे अगर आप टोनेमेंट के रूम आइड पासवड भेजने है तो यहाँ पर रूम आइड लिख दीजे रूम आइड और यहाँ पर रूम आइड और पासवड सिंपल यहाँ पर रूम आइड पासवड लिखा आपको लिंक पर पहेज रहा है नोटिफिकेशन में यहाँ पर लिंक लाल दीजे इमेज यूर लाल दीजे और भेज दीजे भेज रहे हैं तो अदर्बाइस कोई जोरूत नहीं है सीधा आपको आपने रूम आइड डाल दिया है ऋभर हम भेने वाधा बाद आपको यहां पर क्लिक करना है और आपका प्कज टी करना है अपको फिल इजञि पर खू सेवत्याक नेक्स पिलिक कर जब के अपने हो तो फिटाम लिजा घजाए तो आपको नेक्स पर किलिग कर जाए आप तो आपको प्लेकशन जाएक सांड जाएक और पबörtने के बाद वो नोटिफिकेशन उन सबर फैसे वमाव जाएगा जीनओ ने आप्लिकेशन इंस्टाल किया होगा, फिर नदिफिकेशन भी है, तो निव नोटिफिकेशन पर कलिक कीजिए और पैसी ही, शेंड कीजिए। इसी तरीके से नोडिफिकेशन भेज़ा जाता है अपने किसी भी अप्लिकेशन बनवाया और आप तक जीनो नहीं बनवाया है तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं क्योंकि अब उसके रेसल है हम लोग तो कुछ जैसे वीचे रेट के साफशाब मुझे कॉल कीज़ा आपको बता दूँगा नीचे डिस्रिप्शिम बॉक्स मेरा नंबर दिया हुआ है और दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में